हेलो दोस्तों, हम लोग डिकम्पोजिशन रिएक्शन पढ़ रहे थे। इसमें हम लोगों ने देखा था कि जब भी किसी कंपाउंड को तोड़ना होता है, उसको ब्रेक करना होता है या उसका डिकम्पोजिशन करना होता है, तो उसको एनर्जी देना होता है। वो एनर्जी हम लोग तीन फॉर्म में देते हैं जनरली, हीट, इलेक्ट्रिसिटी और सनलाइट के फॉर्म में। तो इसमें हम लोगों ने हीट वाला पार्ट पढ़ लिया था कि जब भी हम किसी कंपाउंड को हीट दे के ब्रेक करते हैं तो उस प्रोसेस को हम लोग थर्मल डिकम्पोजिशन बोलते हैं। इसका कुछ एग्जाम्पल भी हम लोगों ने देख लिया था। आज हम लोग इसका दूसरा टाइप देखेंगे, जब हम लोग किसी कंपाउंड को इलेक्ट्रिसिटी दे के ब्रेक करते हैं, इलेक्ट्रिक करंट दे के ब्रेक करते हैं, तो ऐसे प्रोसेस को हम लोग इलेक्ट्रोलिसिस भी कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Decomposition reaction which are carried out by using electricity, ऐसे डिकम्पोजिशन को हम लोग इलेक्ट्रोलिसिस कहते हैं। तो इसका हम लोग पहला एग्जाम्पल देखते हैं। इसमें हम लोगों ने एच टू ओ लिक्विड लिया है। अब क्या करना है कि एच टू ओ लिक्विड से इलेक्ट्रिक करंट पास करवाएंगे, तभी तो इसको इलेक्ट्रिक एनर्जी मिलेगा और ये डिकम्पोज होगा, ब्रेक होगा। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि पानी से इलेक्ट्रिक करंट पास करना ये तो खतरनाक हो सकता है ना, इसमें करंट लगने की संभावना है। तो इसीलिए हम लोग इसको एक सेटअप से करते हैं, वेल ओरिएंटेड एक सेटअप तैयार करते हैं और उसमें हम लोग इस प्रोसेस को करते हैं जिससे कि सब कुछ सिस्टमेटिक तरीके से हो। तो चलिए हम लोग इलेक्ट्रोलिसिस कैसे करवाते हैं इसको हम लोग इस, इस डायग्राम के थ्रू समझते हैं। तो इसमें क्या करना है, देखने में ये डायग्राम बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, बट मैं इसकी एक एक चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर करके अभी समझा दूंगा। सबसे पहले क्या करना है, एक डब्बा लेना है। ये वो डब्बा है, उस डब्बे के बेस को काट दिया गया है और उसके माउथ पे जिधर से मुंह होता है उस डब्बे का, उसको एक रबर कॉर्क से बंद कर दिया गया है। और उस रबर कॉर्क में दो होल करके उसमें कार्बन का इलेक्ट्रोड या कह सकते हैं आप ग्रेफाइट का रॉड इसमें डाल दिया गया है और इसमें पानी भर दिया गया है। ये जो आप देख रहे हैं ये सब वाटर है। ये जो खाली जगह है यहाँ भी वाटर ही है, ये मत समझिएगा कि खाली जगह खाली है और जहाँ डॉट डॉट है वहाँ वाटर है। पूरे जार में वाटर भर दिया गया है और वाटर में कुछ सल्फ्यूरिक एसिड ऐड कर दिया गया है ताकि ये वाटर जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर बन जाए। यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड का कोई और रोल नहीं है, वो बस वाटर को कंडक्टर बनाने के लिए उसमें सल्फ्यूरिक एसिड ऐड किया गया है। और नीचे जो है वो एक बैटरी ले लिया गया है छः वोल्ट का, इसमें करंट देने के लिए, पानी में करंट भी तो भेजना है। और इस वायर से दोनों इलेक्ट्रोड को जोड़ दिया गया है। पॉजिटिव टर्मिनल से जिसको जोड़ा गया है उसको एनोड बोलते हैं और निगेटिव टर्मिनल से जिसको जोड़ा गया है उसको कैथोड बोलते हैं। अब क्या करना है, अब आपको एक टेस्ट ट्यूब लेना है।
जैसे ये टेस्ट ट्यूब है एक, और इसमें पूरा पानी भर दीजिए इस टेस्ट ट्यूब में ऊपर तक, एकदम लबालब। अब इस टेस्ट ट्यूब के मुंह को बंद करके और इसको इस पे इन्वर्ट कर दीजिए ताकि ये भरा हुआ टेस्ट ट्यूब इसमें आ जाए इस रॉड के ऊपर, और इससे एक बूंद भी पानी बाहर नहीं निकलना चाहिए, गिरना नहीं चाहिए, जिससे कि इसमें हवा ना आए। हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि जो टेस्ट ट्यूब हम लोग इन्वर्ट किए हैं ये पूरा यहाँ तक पानी से भरा हुआ हो, इसमें एयर ट्रैप ना हो, इसलिए इसके मुंह पे अंगूठा से बंद करके फिर इसको यहाँ पे इन्वर्ट कर देंगे ताकि कोई भी पानी बाहर ना गिरे। और फिर हम लोग यहाँ पे स्विच ऑन कर देंगे, यहाँ पे करंट आने लगेगा और करंट वाटर से पास होगा क्योंकि वाटर यहाँ पे कंडक्टर बनाया जा चुका है उसमें एसिड डाल के। तो अब हम लोग थोड़ा देर इंतजार करेंगे। थोड़ी देर बाद हम लोग क्या देखेंगे कि यहाँ पे वाटर लेवल जो था यहाँ पे भरा हुआ था इस दोनों टेस्ट ट्यूब पे, वो वाटर लेवल धीरे धीरे कम होने लगा है, नीचे आने लगा है पानी का लेवल। और ये जो पानी का लेवल नीचे आएगा वो यहाँ पे जितना नीचे आएगा पॉजिटिव टर्मिनल पे, यानी कि एनोड पे जितना नीचे आएगा उससे दोगुना नीचे आएगा कैथोड पे। और इस प्रोसेस को हम तब तक होने देंगे जब तक ये पूरा टेस्ट ट्यूब खाली नहीं हो जाता। तो ये टेस्ट ट्यूब खाली क्यों हो रहा है? क्योंकि इसमें जो वाटर है वो वाटर ब्रेक हो रहा है, और वाटर के ब्रेक होने पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो गैस बन रहा है वो यहाँ पर ट्रैप हो रहा है, इस यहाँ पे, इसलिए वो ऊपर खाली हो रहा है। तो अब क्या होगा, जब पूरा टेस्ट ट्यूब खाली हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, इसमें टेस्ट करेंगे कि कहाँ पे हाइड्रोजन गैस बना है, कहाँ पे ऑक्सीजन गैस। तो उसके लिए जब हम इस टेस्ट ट्यूब को यहाँ से निकाल रहे होंगे तो यहाँ पे एक जलता हुआ कैंडल लेके आएंगे, और उस कैंडल को जलता हुआ जब लेके आएंगे इस कैथोड वाले ट्यूब के सामने, जो निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ था इलेक्ट्रोड, उस टेस्ट ट्यूब के सामने, तो क्या होगा कि वो कैंडल तो जलेगा ही, साथ ही साथ इससे जब गैस निकल रहा होगा वो पप साउंड के साथ जलने लगेगा, तो समझ जाएंगे कि इससे हाइड्रोजन निकल रहा था। और इस टेस्ट ट्यूब के सामने जब लाएंगे कैंडल को तो कैंडल और ब्राइटली जलने लगेगा, तो हम समझ जाएंगे कि इससे ऑक्सीजन निकल रहा था। तो एक तरफ हाइड्रोजन मिल गया, एक तरफ ऑक्सीजन मिल गया। और ये आप बैलेंस्ड रिएक्शन में देख रहे हैं कि हाइड्रोजन जो बनेगा जितना वॉल्यूम गैस का, उससे आधा वॉल्यूम ऑक्सीजन का बनेगा। तो इसीलिए आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पे जो पॉजिटिव टर्मिनल था वहाँ पे जितना वॉल्यूम खाली हुआ है वाटर का, उससे ज़्यादा यहाँ पे खाली हुआ है। तो इससे आप समझ गए होंगे कि जो भी रिएक्शन होता है वो बैलेंस्ड रिएक्शन के अकॉर्डिंग ही होता है। तो आप लोगों ने डिकम्पोजिशन ऑफ वाटर समझ लिया होगा।
अब हम लोग इसका दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। इलेक्ट्रोलिसिस का दूसरा एग्जाम्पल है electrolysis of molten sodium chloride. यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, अपना जो सॉल्ट है सोडियम क्लोराइड NaCl, उसको हम लोग लिक्विड फॉर्म में लेते हैं। एल लिखा हुआ आप देख रहे होंगे, उसको मोल्टेन स्टेट में लेते हैं जैसे वाटर को लिए थे, और उससे इलेक्ट्रिक करंट पास कराते हैं। तो इलेक्ट्रिसिटी पास कराने पे ये अपना मोल्टेन सोडियम क्लोराइड जो था वो टूट जाता है और हमको सोडियम मेटल मिलता है सॉलिड फॉर्म में और क्लोराइड गैस मिल जाता है। तो इस प्रोसेस का यूज किया जाता है जब हमें सोडियम क्लोराइड से सोडियम मेटल निकालना हो, तो इस प्रोसेस का यूज किया जाता है और इसका नाम है electrolysis of molten sodium chloride. ठीक इसी तरह से A L two O three aluminium oxide, इसको भी मोल्टेन फॉर्म में या लिक्विड फॉर्म में ले लेते हैं और उससे जब इलेक्ट्रिक करंट पास कराते हैं, इलेक्ट्रिसिटी पास कराते हैं, तो ये भी टूट जाता है और ये टूट के हमको एल्यूमिनियम मेटल मिलता है और ऑक्सीजन गैस मिलता है। और इस रिएक्शन का यूज किया जाता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड से एल्यूमिनियम मेटल ऑब्टेन करने के लिए। तो आप लोगों ने देखा कि इलेक्ट्रिक करंट पास कराने पे कैसे कंपाउंड टूटता है, कैसे इस प्रोसेस को कैरी आउट करते हैं और इसको हम लोग इलेक्ट्रोलिसिस बोलते हैं। इसमें हम लोगों ने तीन एग्जाम्पल देखा। जब वाटर टूटता है तो H2 और O2 बनता है। इससे पहले हम लोग कॉम्बिनेशन रिएक्शन में देखे थे कि H2 और O2 combine होके वाटर बनाता है। तो इससे भी आपको क्लियर हुआ होगा कि कॉम्बिनेशन और डिकम्पोजिशन ये दोनों एक दूसरे का अपोजिट रिएक्शन है। तो H2O के अलावा हम लोगों ने दो एग्जाम्पल और देखा। मोल्टेन सोडियम क्लोराइड से जब हम लोग इलेक्ट्रिक करंट को पास कराते हैं तो वो सोडियम मेटल और क्लोरीन गैस में टूट जाता है। और इसी तरह से एल्यूमिनियम ऑक्साइड से जब हम लोग इलेक्ट्रिक करंट को पास कराते हैं तो वो एल्यूमिनियम और ऑक्सीजन में टूट जाता है। तो ये तीनों इलेक्ट्रोलिसिस का एग्जाम्पल है, ये आप याद रखिएगा, इसका यूज भी याद रखिएगा कि NaCl का इलेक्ट्रोलिसिस करवाते हैं सोडियम मेटल ऑब्टेन करने के लिए और एल्यूमिनियम ऑक्साइड का इलेक्ट्रोलिसिस करवाते हैं एल्यूमिनियम मेटल ऑब्टेन करने के लिए। आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे अगला प्रोसेस कि सनलाइट के मदद से कैसे कंपाउंड को ब्रेक करते हैं। धन्यवाद।